हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं L I C M F large and mid cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि ये म्यूचुअल फंड पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितनी स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसके अंदर आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें L I C mutual fund large and mid cap fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो क्या आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसकी एक साल के रिटर्न के ऊपर में। तो एक साल में जो रिटर्न दिया वो दिया इकतालीस पॉइंट छह तीन परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में बीस पॉइंट आठ चार परसेंट का रिटर्न है। पांच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पांच साल में अठारह पॉइंट छह पांच परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की हम लोग बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है पंद्रह पॉइंट दो छह परसेंट का। ये तो अभी हम लोगों ने देखा इसका सबसे पहले रिटर्न। अब हम लोग इसकी एनएवी देखते हैं। अगर आपने अभी तक आप स्टॉक में अपना demate account ओपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो आपको पाँच सौ से एक हज़ार रुपया का कैश बोनस देखने को मिलेगा। एनएवी की बात कर लेते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है छत्तीस रुपया साठ पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये two star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप एक हजार रुपया का लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है पच्चीस सौ इक्यावन करोड़ का। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप मंथली पाँच हजार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हजार, आपको मिलता सत्तर हजार तीस रुपया। तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हजार रुपया, आपको मिलता दो लाख चालीस हजार एक सौ इक्यासी रुपया। पांच साल की बात करते हैं तो पांच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता पांच लाख छह हजार सात सौ नौ रुपया। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इकचालीस हजार छह सौ तीस रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ चौवन रुपया होता और पांच साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख पैंतीस हजार एक सौ सैंतालीस रुपया होता। यानी कि अप्रोक्स जो है चार साल में आपका यहाँ पे पैसा डबल होता वन टाइम करते तब। <clears throat> इसके अंदर हम लोग होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 72 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज देखते हैं तो पहला नाम आता है आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र में है, HDFC bank limited financial, REC limited financial, Torrent limited service, Reliance industrial limited energy, power finance corporation limited financial, the Indian hotels company limited service, Shriram finance limited financial, Infosys limited technology, Tata consultancy service limited technology के क्षेत्र में है। अब इसकी होल्डिंग एनालिसिस को समझते हैं तो इक्विटी पे है छियानवे पॉइंट आठ परसेंट, कैश में है तीन पॉइंट दो परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे उनतीस पॉइंट आठ, अदर्स पे बीस पॉइंट चार, कैपिटल गुड्स पे पंद्रह पॉइंट चार, सर्विस पे तेरह पॉइंट एक, ऑटोमोबाइल पे आठ पॉइंट छः, केमिकल्स पे छः पॉइंट चार, टेक्नोलॉजी पे है छः पॉइंट तीन परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका पीई रेशियो है पच्चीस पॉइंट एक पाँच और इसका पीबी रेशियो है तीन पॉइंट सात दो। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात कर लेते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना INVESTMENT स्टार्ट करना चाहते हैं तो फिर लमसम आपको मिनिमम लमसम के थ्रू यदि आप INVESTMENT करते हैं तो पाँच हज़ार रुपया का करना होगा और अगर एसआईपी के थ्रू करते हैं तो आपको एक हज़ार रुपया का मिनिमम एसआईपी आपको करना होगा। अब हम लोग यहाँ पे रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करेंगे और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। बात करते हैं LIC mutual fund large and mid cap fund का जो फंड रिटर्न है एक साल में इकतालीस पॉइंट छः का है, तीन साल में बीस पॉइंट आठ का है, पाँच साल में अठारह पॉइंट छः का है और एनुअल जो है पंद्रह पॉइंट तीन का है। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में चवालीस पॉइंट छः रहता है। कैटेगरी क्या होना चाहिए? कैटेगरी है equity large and mid cap, तीन साल में बाईस पॉइंट आठ, पाँच साल में अठारह पॉइंट छः। तो यहाँ से देखा जाए तो एक साल में ये अपना कैटेगरी एवरेज से भी कम रिटर्न निकाल करके दे रहा है, तीन साल में भी कम रिटर्न निकाल के दे रहा है, पाँच साल में लगभग लगभग सेम हो जा रहा है। तो जरा इस डाटा को समझेंगे तो एक साल में दोनों के बीच डिफरेंस लगभग तीन का है, तीन साल में दो का है और पांच साल में ये लगभग सेम हो जा रहा है। और यदि सात या फिर दस साल का ग्राफ को देखेंगे तो ये म्यूचुअल फंड अपना जो है कैटेगरी एवरेज से भी ज्यादा रिटर्न निकाल करके आपको दे देगा। तो इससे एक चीज स्पष्ट साफ होता है, यदि आप शॉर्ट टर्म के लिए देख रहे हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए ये म्यूचुअल फंड आपके लिए सही नहीं रहने वाला है। अगर लॉन्ग टर्म आप देख रहे हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए ये आपके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी बन सकता है। अब हम लोग बात करते हैं इसके एक्सपेंस रेशियो का। तो इसका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट छह चार परसेंट का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं। यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा बारह महीने यानी कि एक साल के अंदर बारह परसेंट से ज्यादा निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग इसकी बात कर लेते हैं fund house and investment objects को। तो LIC mutual fund total assist में इंडिया पे बीस नंबर पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है बीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को।
इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है आज के डेट में सत्ताईस हजार सात सौ छह करोड़ का। बात करते हैं LIC mutual fund large and mid cap fund direct growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है LIC mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। सचिन रिलेकर अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है सत्ताईस हजार सात सौ छह करोड़ का और लेटेस्ट नेवी है छत्तीस रुपया साठ पैसा। बात करते हैं LIC mutual fund large and mid cap fund direct growth. ये एक काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक हजार रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हजार का सेट किया गया है। यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा बारह महीने के अंदर निकालते हैं कितना बारह परसेंट से ज़्यादा, तो आपको एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया LIC mutual fund large and mid cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।